मेरे प्रिय आत्मन, सहज योग में आज बावरी साहिबा का एक पद लेने जा रहे हैं। बावरी साहिबा अकबर से पहले संत हुई और स्वामी रामानंद की परंपरा में एक संत हुए मायानंद, स्वामी मायानंद उनकी शिष्या है। कहती है बावरी साहिबा, जप माला छापा तिलक सरय न एको काम। मैंने बार बार कहा है कि संत सीधे साधना की बात करते हैं, कोई भूमिका नहीं, बस कैसे हम साधना शुरू करें, क्या साधना नहीं है और क्या साधना नहीं है। संत वाणी में बिल्कुल ये दो बिंदुओं को प्रकाशित होते हुए देखोगे। क्या साधना नहीं है, यहाँ से पहले शुरू करती है। कहती है, जप माला छापा तिलक सरय न एको काम। तुम जप करो मंत्र का, तुम माला जप करो, तुम छापा तिलक लगा लो, लेकिन इससे तुम्हारी प्रगति होने वाली नहीं है। सरय न एको काम, उसे कुछ भी काम नहीं बनता। ये बाहर का आडंबर, ये बाहर की वेशभूषा, ये जटाजूट, इससे साधना में कोई भी प्रगति नहीं होती। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, माला पहिरे टोपी पहिरे और छाप तिलक अनुमाना। लोग साधना के पथ पर चलते हैं, साधु बन जाते हैं, माला पहन लेते हैं, टोपी पहन लेते हैं, छाप तिलक लगा लेते हैं, लेकिन कहते कबीर साहब, साखी शब्दे गावत भूले आत्म खबर न जाना। और पुराने संतों की वाणी याद कर लेते हैं, उसको गाते हुए चलते हैं, आत्म खबर न जाना। ये सब कुछ करते हैं, लेकिन आत्मा क्या है, चैतन्य क्या है, ओंकार क्या है, निराकार क्या है, निरंकार क्या है, ध्यान क्या है, सुमिरन क्या है, समाधि क्या है, इसका भेद जब तक नहीं जानोगे तब तक साधना में प्रगति नहीं होती। और गुरुआ सहित शिष्य सब बूढ़े अंतकाल पछताना। कबीर साहब बहुत ही सुंदर मजाक कर रहे हैं कि चेला ही नहीं डूबता, ऐसा गुरु भी डूबता है। तुम बाहर धोखा करते हो, संसार में धोखा करते हो, ये छोटा मोटा धोखा है, लेकिन गुरु बनने का अगर स्वांग रचते हो और तुमने तत्वतः तुमने परमात्मा को जाना नहीं, तुम केवल विद्वत्ता के आधार पर तुम गुरु बन जाते हो और अपने भी डूबते हो और शिष्य को भी ले डूबते हो। कहती है बावरी साहिबा, काचय मन नाचय वृथा। ये झूठ का आडंबर लेकर के मन यूं ही नाचता फिरता है, यूं ही भटकता फिरता है, और इस भटकने से, छाप तिलक लगा करके माला फेर लेने से ये भटकना ही हुआ और इससे कोई काम बनता नहीं। जिसलिए रविदास साहब कहते हैं, का तू सोवे जाग दीवाना, ऐ पागल, थोड़ा जाग करके देखो, बिना जागे जो कुछ भी करते हो वह सब मूर्छा है। चाहे तुम भजन क्यों न गाओ, चाहे तुम रामायण क्यों न पढ़ो, गीता क्यों न बाचो, पाठ क्यों न करो, लेकिन ये सब जब तक तत्वतः नहीं गोविंद को जानते हो तब तक ये बिल्कुल आडंबर है। ये ऐसा ही है जैसे तुम मूर्छा में शराब पी करके और तुम जो भी करते हो वो सब व्यर्थ है। का तू सोवे जाग दीवाना, झूठा जीवन सांच कर जाना। अद्भुत बात है, ये झूठ पर आधारित जिंदगी को तुमने सत्य मान लिया है, तो तुम्हारी पूजा भी झूठी है, तुम्हारी साधना भी झूठी है। कहती है बावरी साहिबा, सांचै राचैं राम। क्या नहीं है साधना, ये बावरी साहिबा ने बताया। अब साधना क्या है, अब ये बता रही है, सच्चे राम में प्रीति लगाओ, बस यही असली साधना है, यही साधना की रीति है। जिसके लिए दादू साहब कहते हैं, सांचा राम न जाने रे और सब झूठ बखाने रे। राम के नाम पर तुम अयोध्या के राम की कहानी पढ़ते हो, लेकिन राम महापुरुष हैं, राम विष्णु के अवतार हैं, लेकिन वे भी सच्चे राम नहीं हैं। सच्चा राम तो अस्तित्व की गूंज है, सच्चा राम तो अस्तित्व का प्रकाश है, सच्चा राम तो तुम्हारे भीतर निराकार में, तुम्हारे घट में विद्यमान है। उसकी ओर दादू साहब इशारा करते हैं, सांचा राम न जाने रे सब झूठ बखाने रे। और राम के नाम पर सब झूठ चलता है, राम के नाम पर कथाएं चलती हैं। और झूठे देवा झूठी सेवा झूठा करे पसारा। और तुम्हारे देवता भी झूठे हैं, तुम्हारी सेवा भी झूठी है, और ऐसे ही झूठ का आडंबर तुमने फैला रखा है। और झूठी पूजा झूठी पाती झूठा पूजन हारा, तुम्हारी पूजा भी झूठी है, तुम पत्र पुष्प जो चढ़ाते हो वो वे भी झूठे हैं, और झूठा पूजन हारा, जब तुम ही झूठे हो तो तुम्हारे द्वारा की गई कोई भी बात वो सब झूठी ही हो सकती, सच्ची तो नहीं हो सकती। कहती है बावरी साहिबा, अजपा जाप सकल घट बरते। अद्भुत बात कह रही है कि सांसें ओंकार की माला स्वयं ही जप रही हैं। अजपा जाप चल ही रहा है, तुमको अलग से जाप क्या करना है, बस उस पर ध्यान दो। वो जो अजपा जाप चल रहा है, जो सांसें माला स्वयं ही जप रही हैं गोविंद की, बस उसके प्रति जाग जाओ तो सुमिरन स्वयं ही तुम्हारा होता रहेगा। जिसके लिए जगजीवन साहब कहते हैं, मंदिर रहे कहूँ नहीं धावे, कहीं जाना नहीं, तुम अपने घर में रहो और अपने मंदिर में रहो। ये मंदिर, बाहर के मंदिर तो तुमने बनाए हैं, ये जो घट का मंदिर है ये तो परमात्मा ने स्वयं बनाया है। इस मंदिर को छोड़ करके और किस मंदिर में भला तुम जा रहे हो। और अजपा जपय आधारा, अजपा का आधार लो। जो सुमिरन चल रहा है ये सांसें सदा ओंकार से जुड़ी हुई हैं, बस इसको देखो, इसके प्रति साक्षी रहो।
ओशो कहते हैं कि कंठ से भी सुमिरन कर सकते हो, मन से भी सुमिरन कर सकते हो, हृदय से भी सुमिरन कर सकते हो, लेकिन साक्षी रह करके जो सुमिरन करते हो उस सुमिरन का कोई जवाब नहीं। ये जो सांसें ओंकार के नाद से निनादित हो रही है, बस इसके प्रति जागो। और गगन मंडल मणि बरे देख छवि सोहे सबते न्यारा। और तुम्हारे भीतर जो गगन मंडल है, जो आकाश मंडल है, जो निराकार है तुम्हारे भीतर, वहाँ तो प्रकाश फैला हुआ है परमात्मा का, पर उसको निरखते रहो, वो अद्भुत है, अनुपम है। कहती है बावरी साहिबा, जो जाने सोई पेखा। एक अजीब बात कहती है, अगर तुम्हारा परिचय नहीं है तो अगर देखोगे भी गोविंद से तो तुम जानोगे कैसे, उसकी वो नज़र कैसे उठेगी तुम्हारी, वो तुम्हारे सामने से गुजर जाएगा। अगर कोई परिचित नहीं है तो उस पर तुम्हारा ध्यान नहीं जाता। जो जाने सोई पेखा। गोविंद को कौन देख सकता है? जो गोविंद को जानता है वही गोविंद पर नज़र लगा सकता है। एक सूफी शायर हुआ, कहता है नाम ही नाम ले लिया, जानते उसे वाकई नहीं, और कहते हो बस खुदा खुदा, देखा उसे कभी नहीं। ऐसे खुदा की बंदगी कुफ्र है, बंदगी नहीं, खाली जो गुजरे एक नफस मौत है, जिंदगी नहीं। तुम नाम लेते हो, खुदा खुदा कहते हो, राम राम कहते हो, और जानते नहीं हो, राम को जाना नहीं, खुदा को जाना नहीं। तो ऐसे नाम लेने से भला राम की पहचान कैसे होगी, राम से जोड़ कैसे तुम्हारा बनेगा? इसलिए ठीक कहती है बावरी साहिबा, जो जाने। इसलिए पहले ओंकार को जानो, पहले राम को जानो, पहले नाम को जानो, और तब अगर सुमिरन करोगे, तब उसको पुकारोगे तो निश्चित राम से मिलन तुम्हारा होगा। लेकिन हम भीतर स्थित राम की झनकार को नहीं सुनते, हम भीतर स्थित राम के प्रकाश का दीदार नहीं करते, बस बाहर बाहर खोजते हैं, मंदिरों में, मस्जिदों में, तीर्थों में, हिमालय में, कंदराओं में, गिरी में। जिसके लिए रविदास साहब कहते हैं, गिरिबन काहे खोजन जाई और घट अभियंतर खोजहु भाई। अरे जंगल और पहाड़ों में और गुफाओं में तुम किसे खोजने जा रहे हो, काहे खोजने जा रहे हो? तुम्हारे घट में ही गोविंद विद्यमान है, तुम्हारे निराकार में ही ओंकार की झनकार हो रही है, बस उसको जानो। कहती है बावरी साहिबा, गुरुगम ज्योति अगम घट बासा। एक एक शब्द मूल्यवान है। घट की अगम ज्योति गुरु कृपा से गम्य है। उपनिषद के सूत्रों से भी अधिक प्यारा सूत्र, अधिक रहस्यमय सूत्र, घट की अगम ज्योति गुरु कृपा से गम्य है। जो घट में ज्योति जल रही है, जो घट में प्रकाश फैला हुआ है, बाहर क्या मंदिरों में ज्योति जला रहे हो, क्या अखंड ज्योति जला रहे हो बाहर मस्जिदों में? असली बात है कि घट में ज्योति जल रही है बस, लेकिन गुरु कृपा नहीं होगी तो तुम उस ज्योति को नहीं देख सकते, तब तक तुम उस प्रकाश को नहीं देख सकते। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, गगन मंडल के बीच में तहवा झलके नूर। ये जो भीतर आकाश मंडल है, गगन मंडल है, इसमें वह प्रकाश जगमगा रहा है।
लेकिन निगुरा महल न पावई। जो निगुरा होगा, जो बिना गुरु के होगा, वह इस मुकाम को नहीं पा सकता और पहुँचेगा गुरुपुर। लेकिन पूरा गुरु से जो जुड़ा हुआ है वो निश्चित इस भेद को जान लेगा, इस प्रकाश का दीदार कर लेगा। कहती है बावरी साहब, जो पाया सोई देखा, गुरुगम ज्योति अगम घट बासा, आ जो पाया सोई देखा। जो गुरु को पा लेता है वही इस अगम प्रकाश को जान पाता है। जो गुरु को नहीं पाता वो इस अगम प्रकाश को कभी नहीं पा सकता। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, अलह अलख, अल्लाह कैसा है, खुदा कैसा है, गोविंद कैसा है, वो इन आंखों से देखा नहीं जा सकता। अलह अलख न जाई लखिया, उसको तुम इन आंखों से नहीं देख सकते। लेकिन गुरु गुड़ दीना मीठा, गुरु ने एक गुड़ दिया, एक गुड़ दिया। गुड़ शब्द का प्रयोग किया, बड़ा प्यारा। गुड़ का दो अर्थ होता है, रहस्य भी होता है और गुड़ भी होता है। गुरु अगर ऐसा गुड़ तुमको दे दे, गुरु ऐसा गुड़ दे दे तुमको, तो फिर क्या होगा? कह कबीर मेरी शंका नासी सरब निरंजन दीठा। मैं गोविंद को खोजता था, मुझे गोविंद दिखाई नहीं देता था, लेकिन गुरु ने जब ऐसा भेद दे दिया, ऐसी आंखें दे दी, ऐसी दिव्य दृष्टि दे दी, तब अद्भुत बात हुई। कह कबीर मेरी शंका नासी सरब निरंजन दीठा। फिर तो सब जगह उसी निरंजन का दीदार करता हूँ, सब जगह जो कि कहीं नहीं दिखाई पड़ता था, अब वो सब जगह दिखाई पड़ता है। कहती है बावरी साहिबा, मैं बंदी हूँ परम तत्व की। कहते मैं तो उस परम तत्व, उस गोविंद की, उस ओंकार तत्व की, परम ओंकार परम झनकार तत्व की दासी हूँ, उसकी मैं भक्त हूँ। जिसके लिए गुरु अर्जुन देव जी कहते हैं, जाका ठाकुर तुही प्रभु ताके बड़ भागा। हे गोविंद, जिसके तुम स्वामी बन जाते हो, जो तुम्हारा दास बन जाता है, वो बड़ा बड़ भागी है, वो बड़ा सौभाग्यशाली है। ओह सुहेला सदसुखी और सब भ्रम भव भागा। वो सदा सुखी रहता है और उसके सारे भ्रम और भय विदा हो जाते हैं। और हम चाकर गोविंद के ठाकुर मेरा भारा। कहते हैं गुरु अर्जुन देव जी, हम तो उस गोविंद के चाकर हैं, हम तो उस गोविंद के दास हैं, और मेरा मालिक मेरा स्वामी बड़ा वजनदार है। कहती है बावरी साहिबा, जग जानत की भोरी, मैं बंदी हूँ परम तत्व की, या जग जानत की भोरी। जगत तो मुझे पगला समझता है, भोली भाली समझता है, बावरी समझता है, लेकिन मैं तो उस परम तत्व की दासी हूँ, मैं तो चाकर हूँ उस गोविंद का। लोग भला क्या जानते हैं मेरी गरिमा को, मेरे गौरव को। जिसके लिए संत नामदेव कहते हैं, मैं बौरी मेरा राम भतार, मैं पगली हूँ लेकिन राम मेरा स्वामी है। और रचि रचि ताको करो सिंगार, मैं उसी अपने स्वामी गोविंद के लिए श्रृंगार करता हूँ। और भले निंदऊ भले निंदऊ भले निंदऊ लोग, भले लोग मेरी निंदा करें, तन मन राम पियारे जोग, लेकिन ये ज़िंदगी राम को प्यार करने के लिए है और मैं राम को प्यार करता हूँ। कहती है बावरी, कहत बावरी सुनो हो बीरू, और सुरति कमल पर डोरी। बीरू बावरी के शिष्य हुए, बड़ी अच्छी परंपरा है। उनके शिष्य बीरू हुए, बीरू के शिष्य यारी हुए, यारी के शिष्य बुल्ला साहब हुए, बुल्ला साहब के शिष्य गुलाल साहब, उनके शिष्य भीखा साहब, फिर गोविंद साहब, पलटू साहब, संतों की एक कतार खड़ी है। लेकिन ये ये परंपरा बावरी साहब से चलती है। उनके शिष्य बीरू हैं, कहते हैं सुनो भाई बीरू, ये जो सूरती कमल पर डोरी, अपनी जो सूरती है, यह सहस्त्रदल कमल जो भीतर खिला हुआ है, बस अपनी सूरती इसमें लगा लो और बात बन जाएगी। और केवल बीरू की ही बात नहीं बनेगी, तुम भी किसी कामिल मुर्शिद से जुड़ो और भीतर जो कमल खिला हुआ है उस पर अपनी सुरती लगा लो, फिर तुम्हारी भी बात बन जाएगी। यही सहज योग है। हरिओम तत्सत।
Knowledge.